हेलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है दोस्तो हमारा यूटूब चैनल पर दोस्तो काफी लोगों का कमेंट आ रहा था कि हमें सर्सों में कितनी पानी डालना चाहिए दोस्तों आज हम इसी टोपिक पे बात करेंगे दोस्तों आज हम पीलिद सर्सों की पिराई कर रहे हैं जैसा कि आप देख पा रहे होंगे दोस्तों अभी ये धीमी गती से चल रही है कारण यहा है दोस्तों कि हम दोनों चला रहे हैं चक्की भी और अस्पेलर भी तो इसके कारण हम थोड़ा-थोड़ा कम ही गाला दे रहे हैं इसमें और यह सही से चल रहा है दोस्तों ऐसा बात नहीं है थोड़ा-थोड़ा कम गाला देकर इसको भी हम चला रहे हैं और उसको भी माइनस कर रहे हैं ताकि गेहूं का जो केस्ट मारा लौड है और इधर आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा यह क्वै – प्राइ करते हो तो पानी आप जरूद डालें दोस्तों कि आपका आपका जो है वो सही से निकल पाई दोस्तों पाणि नहीं डाल येगा तो आपका और चाइब निकल पाता है अगर जदी आपके पास 10 kg सुखा हुआ तो उस पर आपको कम से कम आधा लीटर पानी ज़रूर डाले और 20 केजी आता है तो आप कम से कम उस पर 1 लिटर से 1.5 लिटर पानी जरूर डालें ताकि आपका ओइल सही से निकल पाए दोस्तो अभी हमारा डवल लोड चल रहा है 48 उन्चास फिक्वेंसी पे और एम्पियर हमारा 9 एम्पियर ले रहा है दोस्तो दोस्तो आज का मोसम जो चल रहा है वो ठंड का मोसम है जिसके कारण यह 9 एम्पियर हमारा पेनल से आ रहा है और गर्मी का मोसम रहता है दोस्तो तो 11 Ampere फुल आता है तो हमें 9 Ampere में ही मैनेज करके दोनों को चला रहे हैं जैसा कि आप देख पा रहे होंगे दोस्तों हमारा दोनों चल रहा है मोटर से दोस्तों ये हमारा पीली सरसों की पिराई चल रही है दोस्तों आप लोगों को बता दूँ ये थी आप लोग की जानकारी कि हमें पानी कितना डालना चाहिए और पानी बहुत मेटर करता है दोस्तों अगर पानी आपका सही से नहीं डलेगा तो खल भी नहीं बनेगा और जो चिपाई है वो सही से नहीं हो पाएगी इसलिए पानी आप चरूद डालें और अपने अनुभाव लगा सकते हो आपकी हम जिस तरह से बता दिये उस अनुभाव से आपको ज़्यादा ज़्यादा अगर आपके पास सबसो आती है तो आप उसके अनुभाव से आप पानी डाल सकते हो दोस्तों हम अभी हमारा दोनों चल रहा है तो मिलते हैं लिए नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों